सबसे पहले आज हमारा जो मुख्य टॉपिक है वह है आपका यज्ञ की अवधारणा। यज्ञ की अवधारणा का तात्पर्य होता है कि प्राचीन भारतीय साहित्य में, स्मृति ग्रंथों में, ब्राह्मण ग्रंथों में और धर्मसूत्र ग्रंथों में में मानव के लिए अनेक यज्ञों का प्रावधान किया गया है। ये यज्ञ जो है बेसिकली एक तरफ मानव के भौतिक जीवन, मानव के सांसारिक जीवन और मानव मानव के लिए भौतिक सुख सुविधाओं के प्राप्ति करने का तो माध्यम रहे ही हैं, साथ ही साथ इनके माध्यम से माध्यम से पारलौकिक जीवन, मानव के आध्यात्मिक जीवन के लिए भी एक मार्ग के रूप में, एक प्रक्रिया के रूप में इन्हें प्रशस्त किया गया है। तो यज्ञ बेसिकली एक प्रकार से जो यज्ञों का प्रतिपादन किया गया है, जो उनका उद्देश्य है वह मुख्यतः मनुष्य के भौतिक सुख सुविधाओं के साथ साथ मनुष्य के आध्यात्मिक जीवन को, मनुष्य के पारलौकिक जीवन को नियोजित करने का भी प्रयास इसमें समाहित है। तो दोनों के समन्वित दृष्टिकोण से यज्ञ का प्रतिपादन किया गया है। यज्ञ का जहाँ तक शाब्दिक अर्थ होता है, इसका मतलब होता है कार्य करना। यज्ञ का शाब्दिक अर्थ होता है कार्य करना। तो यज्ञ बेसिक कंसेप्ट आपका है कार्य करना। तो एक प्रकार से doing work and doing deeds के तहत इसका प्रतिपादन किया गया है। मानव को क्रियाशील होना, मानव को कार्यकारी होना, मानव को प्रगतिशील होना भी इसके उद्देश्यों में अंतर्निहित होता है। प्राचीन स्रोतों में, खासकर साहित्यिक स्रोतों में अगर देखा जाए तो यज्ञ के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। ऋग्वेद से लेकर ब्राह्मण ग्रंथों जैसे शतपथ ब्राह्मण, ऐतरेय ब्राह्मण आदि अनेक ग्रंथों में यज्ञों के बारे में जानकारी मिलती है। अगर प्राचीनता की दृष्टि से देखा जाए, प्राचीनता की दृष्टि से देखा जाए भारतीय परिप्रेक्ष्य में बेसिकली, तो यद्यप हमारे पास हड़प्पाई लिपि बाइलिंगुअल न होने के कारण पढ़ा नहीं जा सका है, द्विभाषी न होना इसके इंटरप्रिटेशन की सबसे बड़ी बाधा है। ऐसी कंडीशन में अगर हम केवल पुरातात्विक स्रोतों, आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज पे केवल विश्वास करें, उसके अनुसार अगर हम एंटीसिपेशन, एंटीसिपेशन एक अनुमान लगाते हैं तो हम यह पाते हैं कि जो कालीबंगा में और बेसिकली जो आपका लोथल में हमारे पास अग्निकुंड के साक्ष्य मिलते हैं और जो वृत्ताकार अग्निकुंड के साक्ष्य मिलते हैं, इन सबसे यह पता चलता है कि निश्चित तौर से यज्ञ की परंपरा हड़प्पाई सभ्यता में भी जरूर रही होगी। यद्यपि जब तक हम लिटरेरी सोर्सेज का इंटरप्रिटेशन न कर पाएँ तब तक हम निश्चित रूप से नहीं कर सकते हैं, लेकिन जो परंपरा और रीति रिवाज जो सामाजिक अवधारणा या किसी समाज में व्याप्त रहता है उसका ही क्रमिक विकास मानव में किसी न किसी रूप में परिवर्तन और परिवर्तन के साथ होता रहता है। तो इस दृष्टि के से अगर याज्ञिक परंपरा आज तक चल रही है तो निश्चित तौर से हम हम हड़प्पा सभ्यता को इसका प्राथमिक स्रोत मान सकते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता में यज्ञ की प्रारंभिक अवधारणा को माना सकता है। इसी तरह आगे देखिए, वैदिक ग्रंथों में तमाम हमें स्रोत मिलते हैं, चाहे ऋग्वेद हो, चाहे चाहे आपका शतपथ ब्राह्मण हो। इन सब में जो हमें साक्ष्य मिले उसमें से एक महत्वपूर्ण साक्ष्य है, एक ग्रंथ है शुल्ब सूत्र। शुल्ब सूत्र शुल्ब सूत्र में हमें जो यज्ञ आदि के अवसर पर जो विशेष प्रकार की आकृतियाँ बनाई जाती हैं, जो विशेष प्रकार के मेजरमेंट्स होते हैं, उनका नाप जोख दिया गया है और इसी से इसी से रेखा गणित का उद्भव माना जाता है। तो शुल्ब सूत्र को रेखा गणित का प्राथमिक स्रोत मानते हैं। शुल्ब सूत्र को, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, शुल्ब सूत्र को रेखा गणित का प्राथमिक स्रोत मानते हैं, जिसमें बहुत सारे यज्ञ के अंतर्गत बनाए गए आकृतियों आदि के मेजरमेंट को दिया गया है। अब आते हैं, थोड़ा सा और समझिएगा। तो कुल मिला के जो यज्ञ की अवधारणा है यह प्राचीन काल से चल रही है। यद्यपि आर्य संस्कृति में यज्ञों का व्यापक महत्व रहा। आर्य संस्कृति मैंने पहले बताया, आर्य संस्कृति मुख्यतः भौतिकवादी है, आर्य संस्कृति पास्टोरल है, पशुचारण प्रधान अर्थव्यवस्था है, आर्य संस्कृति सेमी एग्रीकल्चरिस्ट है, अर्ध कृषक परंपरा है। और चूँकि पशुचारण प्रधान संस्कृति होने के कारण और बेसिकली अर्ध कृषक प्रवृत्ति होने के कारण, ट्राइबल स्टेट की पद्धति होने के कारण ये ज़्यादातर भौतिकवादी रहे, इनका दृष्टिकोण सांसारिक ज़्यादा रहा, ये धन धान्य सुख सुविधाओं और भौतिक वस्तुओं पर ज़्यादा ध्यान देते रहे। ऐसे कंडीशन में इनके यहाँ यज्ञों का जो महत्व था वह अधिक बढ़ा। यज्ञों के महत्व के पीछे मैंने पहले भी चर्चा किया कि भौतिक और सांसारिक कारण के साथ साथ आध्यात्मिक कारण भी प्रभावी रहे हैं। तो हम आगे हम देखते हैं कि कुल मिला के यज्ञ की अवधारणा वैदिक काल में ज़्यादा रहती है। यद्यपि ऐसा नहीं है कि वैदिक काल में कोई यज्ञ विरोधी नहीं था। वैदिक काल में कुछ ऐसे आर्यों के बारे में जानकारी मिलती है जो यज्ञ विरोधी थे, जो यज्ञ नहीं संपादित करते थे। तो ऐसे आर्यों को जो यज्ञ विरोधी होते थे, ऐसे आर्यों को वैदिक ग्रंथों में कहा गया है पिसांग सृष्टि। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछेगा पिसांग सृष्टि क्या है। पिसांग सृष्टि का मतलब होता है, पिसांग सृष्टि का मतलब होता है यज्ञ विरोधी आर्य। पिसांग सृष्टि का मतलब होता है यज्ञ विरोधी आर्य। ठीक है, पिसांग सृष्टि का मतलब होता है यज्ञ विरोधी आर्य। अब आगे हैं आर्य संस्कृति में जो यज्ञ मुख्यतः मुख्यतः आहुति के माध्यम से जाती है, जो देवताओं तक पहुंचाई जाती है। यज्ञ के माध्यम से जो देवताओं तक सूचना या प्रार्थना पहुंचती है, उसका मुख्य माध्यम कौन होता है? अग्नि देवता। इसीलिए अग्नि को यज्ञ का देवता माना गया है। तो ठीक याद रखिएगा, अग्नि को यज्ञ का देवता माना जाता है। और अग्नि जो है, समझिएगा, अग्नि को यज्ञ का देवता माना गया है। और इसलिए कहा गया, जबकि एक चीज़ और याद रखिएगा, जबकि इला, इला देवी हैं, इला को आहुति की देवी माना गया है। इला को आहुति की देवी माना गया है। यज्ञ के माध्यम से जो अग्नि प्रज्वलित होती है, जिसमें आहुति दी जाती है, उसके माध्यम से मानव के जो प्रार्थना होती है, मानव की जो आवश्यकताएं होती हैं, वे सब आवश्यकताएं ईश्वर तक पहुंचती है। तो इसीलिए अग्नि देवता जो हैं एक मेडिटेटर का माध्यम है। अग्नि जातवेदस हैं जो चर अचर दोनों के ज्ञाता माने जाते हैं। अग्नि भुवन चक्षु हैं, ठीक है, हाँ, जो संसार भर की आंख हैं, सब पूरे संसृष्टि को देखते हैं। तो अग्नि के अनेक उपाधियां दी गई, अग्नि का बहुत ज़्यादा महत्व स्थापित किया गया। इतना महत्व रहा कि अग्नि देवता को ऋग्वेद के अकेले अकेले 200 सूक्तों में उल्लिखित किया गया है। याद रखिएगा, अग्नि देवता को ऋग्वेद के अकेले 200 सूक्तों में उल्लेखित किया गया है। और यहाँ तक कि जो अग्नि देवता हैं, अग्नि देवता से ही ऋग्वेद की शुरुआत होती है। ऋग्वेद की शुरुआत अग्नि देवता के स्तुति या मंत्र से ही होती है, जबकि अंत हुआ है समज्ञान देवता से। तो ऋग्वेद की शुरुआत भी अग्नि देवता से होती है। और याद रखिए, एक क्वेश्चन महत्वपूर्ण है कि अग्नि एकमात्र ऐसे देवता हैं जो कि जो वैदिक देवताओं का विभाजन तीन रूपों में या तीन वर्गों में किया गया, जो उनका क्लासिफिकेशन ऑफ गॉड्स था, जिसमें पृथ्वी के देवता, आकाश के देवता, ठीक है, और अंतरिक्ष के देवता की बात की गई। जो तीन देवता थे, यह तीनों देवताओं की कोट में अलग अलग देवता आते थे, लेकिन अग्नि एकमात्र ऐसे देवता थे जो तीनों में समाहित थे। अग्नि एकमात्र ऐसे देवता थे जो पृथ्वी देवता में भी समाहित थे, जो आपके आकाश के देवता में भी समाहित थे और जो अंतरिक्ष के देवता में भी समाहित थे। तो तीनों वर्गों में आने वाले देवता आपके अग्नि कहलाते हैं। तो अग्नि का इसलिए भी महत्वपूर्ण स्थान हमें देखने को मिलता है। अब आगे आते हैं, तो कहा गया कि वैदिक आर्यों में क्या हुआ कि जो प्रारंभिक अवधारणा के रूप में हम जो इनके बारे में जानकारी पाते हैं, यह तो मिलता है साथ। दूसरा देखिएगा, यज्ञों के साथ ही एक अलग और दृष्टिकोण मिलता है कि यज्ञों के साथ ही ब्राह्मणों का प्रभुत्व भी समाज में व्यापक बढ़ा। यहाँ तक कि आगे चलकर भी हम देखेंगे, आगे चल के जब उत्तर वैदिक काल तक इन, इनकी सामाजिक प्रतिष्ठा और ज़्यादा बढ़ गई, और यहाँ तक कहा जाने लगा कि यहाँ तक कहा जाने लगा कि जो देवता हैं, ठीक है, कहा गया कि कहा गया जो आपका अग्नि है, यह मुख्यतः अग्नि देवता के माध्यम से जो परंपरा चल रही है, अग्नि देवता के माध्यम से जो आहुतियाँ पहुँच रही है, ठीक है, यह जो देवता हैं मंत्र के अधीन हैं, मंत्र ब्राह्मणों के अधीन है, ठीक है, इसलिए ब्राह्मण भी देवता हैं। तो मतलब जो एक ब्राह्मणवादी प्रवृत्ति और ब्राह्मण के प्रभुत्व की स्थापना है, यह भी वास्तव में यज्ञ की अवधारणा से ही जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो तो ब्राह्मणों के संदर्भ में भी महत्वपूर्ण जो अवधारणा स्थापित हुई, कहते हैं कि संसार जो है वह देवता के अधीन है और देवता मंत्र के अधीन है और मंत्र ब्राह्मण के अधीन है, इसलिए ब्राह्मण भी देवता है। तो मतलब हो गया कि कंसेप्ट जो ब्राह्मण प्रभुत्व की अवधारणा है, यह भी वास्तव में यज्ञ की अवधारणा से ही जुड़ा हुआ अवधारणा है, ठीक है। तो याज्ञिक कर्मकांड आदि के माध्यम से बढ़ता है। आगे चलकर जब यज्ञ और बढ़ता है, समझिएगा, प्रारंभिक अवधारणा में अगर देखा जाए तो यज्ञ शुरुआत में जो यज्ञ होते थे बेसिकली गृहस्थ आश्रमों के लिए कहे गए। कहा गया कि गृहस्थ आश्रम में व्यक्ति के व्यक्ति को तीन ऋणों का संपादन करना चाहिए और व्यक्ति को कम से कम पांच यज्ञ करना चाहिए। अब ये पंच महायज्ञ क्या है? ये हैं ब्रह्म यज्ञ, देव यज्ञ, पृथ्वी यज्ञ, भूत यज्ञ और निर्यज्ञ की बात की गई। अब जो यह यज्ञ हैं, अब इसका मतलब हो गया कि अब जैसे ब्रह्म यज्ञ है, अब जो आपका इसमें पूजा पाठ अध्ययन आज समाहित होता है, इसके माध्यम से क्या आता है। देव यज्ञ में क्या होता है, देवताओं के प्रति श्रद्धा भक्ति पूजा पाठ ये किया जाता है, देव यज्ञ हो गया। पृथ्वी यज्ञ में आप संसार को बढ़ाते हैं, आप पितृ यज्ञ के माध्यम से माध्यम से संतान उत्पत्ति करके, ठीक है, अपने परंपरा को तो आगे बढ़ाते ही हैं, साथ ही साथ सृष्टि के निर्माण में अपना योगदान देते हैं। इसी तरह भूत यज्ञ जो है, यह विनाशकारी शक्तियों जो आपातकालीन शक्तियाँ होती हैं, उनसे लड़ने के लिए व्यक्ति को सक्षम बनाती है। और जो नृयज्ञ होता है, जिसे हम मनुष्य यज्ञ भी कहते हैं, यह अतिथियों के सेवा सत्कार से जुड़ा है। अब इसका मतलब हो गया कि ये जो प्रारंभिक यज्ञ की अवधारणा है, यह वास्तव में सीधा है, सरल है, बहुत ज़्यादा अभी जटिल नहीं है, यह बहुत ज़्यादा अभी श्रम, अभी इसमें श्रम का अपव्यय नहीं हो रहा है, बहुत ज़्यादा इसमें धन का भी अपव्यय नहीं हो रहा है, न बहुत ज़्यादा दीर्घजीवी, बहुत ज़्यादा समय का भी नहीं है, तो नॉर्मल अवधारणा रही है। लेकिन आगे चल के क्या हुआ कि धीरे धीरे राजकीय सत्ता के विस्तार के साथ साथ जो ट्राइबल स्टेट था, कबायली समाज था, जो मुख्यतः चीफडम की अवधारणा पर स्थापित था, यह जैसे जैसे क्रमिक विकास जनात्मक व्यवस्था जो थी वह जनपद में विकसित हो रही है और जनपद आगे चल के महाजनपद विकसित हो रही है, तो उसी प्रक्रिया के तहत यज्ञों के स्वरूप में भी परिवर्तन देखने को मिलता है। अब यज्ञ को धीरे धीरे क्या किया गया, यज्ञ को आगे चलकर राजत्व की अवधारणा थियरी ऑफ किंगशिप से जोड़ दिया गया। राजत्व की अवधारणा जिसे हम कहते हैं थियरी ऑफ किंगशिप, तो थियरी ऑफ किंगशिप से जोड़ दिया गया और राजा के लिए, ठीक है, राजा और राज्य के अनुरूप यज्ञों का भी विधान और यज्ञों में भी बहुत सारे प्रकार वर्णित आ गए। तो अब इन इन प्रकारों का वर्णन व्यापक रूप से हमें उत्तर वैदिक कालीन ग्रंथों में प्राप्त होने लगता है। जैसे आपका शतपथ ब्राह्मण में उल्लेख आ रहा है, राजसूय यज्ञ का पहली बार उल्लेख आ रहा है। इसी तरह जो आपका राजाभिषेक का सिद्धांत है, राज्य की उत्पत्ति का सिद्धांत है, यह आपका ऐतरेय ब्राह्मण में आ रहा है। ठीक है, तो कुल मिला के और आगे चल के गोपथ ब्राह्मण में हम देखते हैं कि आगे चल के यह यज्ञ का जो अवधारणा है, यह वैदिक कबीलाई समाज, जो वैदिक ट्राइबल स्टेट की पद्धति है, वह ट्राइबल स्टेट जैसे जैसे आगे बढ़ता है, जैसे जैसे एक राजनीतिक विचारधारा का विकास होता है, तो उस राजनीतिक विकास के साथ साथ यज्ञ की अवधारणा को भी समाहित कर दिया गया। और यज्ञ की यज्ञ की एक प्रकार से कह सकते हैं विशालता, यज्ञ की वैभवशाली पद्धति, उसकी गौरव गाथा का जो आख्यान रहा है, यह भी आगे चलकर चलकर राजत्व के साथ संपृक्त हो गया। तो राजत्व राजत्व को की महत्ता और राजत्व का विस्तार, संप्रभुता का विस्तार भी एक प्रकार के यज्ञ के साथ संयुक्त हो जाता है। जैसे देखते हैं, कई बार क्वेश्चन भी आता है, मतलब यह कह दिया गोपथ ब्राह्मण में कहा गया कि कौन सा राजा होगा और राजा की उपाधि कैसी होगी, राज और जैसा राजत्व का प्रकार होगा उसी के अनुसार अनुसार यज्ञ का संपादन भी किया जाएगा। जैसे गोपद, याद रखिएगा, पूछेगा कहाँ कहा गया है पहला क्वेश्चन, और दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वह आपसे पूछा जाए, कहा जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। तो ऐसे आपको देगा राजा राजसूय यज्ञ, ठीक है, आपको ऐसे देगा सम्राट वाजपेयी यज्ञ, स्वराट अश्वमेध यज्ञ। पूछेगा निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है, कैसे क्वेश्चन आएगा समझिएगा। गोपथ ब्राह्मण में कहा गया है कि जो राजा होगा, समझिएगा, राजा राजसूय यज्ञ करेगा। गोपथ ब्राह्मण का कथन है कि राजा राजसूय यज्ञ करेगा, जो स्वराट होगा वह अश्वमेध यज्ञ करेगा, स्वराट अश्वमेध यज्ञ करेगा, और जो सम्राट होगा वह वाजपेयी यज्ञ करेगा। सम्राट जो होगा वह आपका वाजपेयी यज्ञ करेगा। इसी तरह जो विराट होगा वह पुरुष मेध यज्ञ करेगा। जो विराट होगा वह पुरुष मेध यज्ञ करेगा। और जो सर्व, जो सर्वराट होगा, जो होगा सर्वराट, वह करेगा सर्वमेध यज्ञ। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ये जरूर पूछा जाएगा कि कौन सा राजा और कौन सा यज्ञ होता है, और इसी को पूछेगा मिलाइए, और या फिर कहेगा आपको कौन सुमेलित नहीं है या कौन कौन सुमेलित है, ठीक है। जैसे कि आप आगे पढ़ते हैं, एक क्वेश्चन बार बार आता है, वह है कि दिशाओं के अनुसार, समझिएगा, वैदिक काल में, बेसिकली उत्तर वैदिक काल में कहा गया है कि दिशाओं के अनुसार जो राजत्व की अवधारणा है, ठीक है, कि किन दिशाओं में राजत्व का स्वरूप कैसा होगा, मतलब थियरी ऑफ किंगशिप, ठीक है, मतलब राज्य, राजा और व्यक्ति मतलब प्रजा के आपसी संबंधों, ठीक है, की जो व्याख्या की पद्धति है वह कहलाती है आपका राजत्व सिद्धांत, थियरी ऑफ किंगशिप। इसमें कहा गया है कि दिशाओं के अनुसार, इसका मतलब है समझिएगा, ये चार दिशा उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम हो गया। इसमें जो उत्तर में शासक होगा, समझिएगा, जो उत्तर का शासक होगा वह उसकी उपाधि होगी विराट की, तो उत्तर में होगा विराट, ठीक है, उत्तर में विराट, दक्षिण और दक्षिण में आपका होगा भोज। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यह आपका question competitive point of view से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो उत्तर में आपका हो गया, उत्तर में विराट, दक्षिण में आपका हो गया, दक्षिण में आपका हो गया भोज, भोज, और मध्य में हो गया आपका, मध्य में हो गया राजा, मध्य में हो गया राजा। इसी तरह जो पूरब में होगा, ठीक है, वह होगा सम्राट। तो आपका ये पूर्व हो गया, पूर्व में सम्राट, पूर्व में सम्राट, मध्य में राजा, मध्य में राजा, पूर्व में सम्राट। और जो पश्चिम में होगा, ठीक है, पश्चिम में उसकी उसकी जो उपाधि होगी वह होगी स्वराट की। तो पश्चिम में होगा स्वराट, पश्चिम में होगा स्वराट। तो मतलब ये याद रखिएगा, राजा, विराट, स्वराट, भोज और सम्राट, इनकी उपाधियां हैं, यह भी राजत्व के आधार पर है। और जो चारों दिशाओं को जीत लेगा, ठीक है, उसकी उपाधि होगी एकराट। जो चारों दिशाओं को जीत लेगा उसकी उपाधि होगी एकराट। और भारतीय इतिहास का प्रथम एकराट शासक किसे मानते हैं? महापद्मनंद। भारतीय इतिहास का, ठीक है, भारतीय इतिहास का प्रथम एकराट शासक है महापद्मनंद। और भारतीय इतिहास का प्रथम अखिल भारतीय राज्य है आपका नंदवंश। भारतीय इतिहास का प्रथम अखिल भारतीय राज्य है नंदवंश और प्रथम एकराट है आपका महापद्मनंद। यह समझिएगा। अच्छा, आगे अब फिर थोड़ा थोड़ा और समझिएगा। वेदों के महत्व की चर्चा कर, करते हुए शतपथ ब्राह्मण कहता है, शतपथ ब्राह्मण कहता है कि अगर, कहता है कि यदि यदि ब्राह्मण यज्ञ न करे तो सूर्य का उदय न हो। ठीक है, अगर यज्ञ न किए करे तो सूर्य का उदय न हो। और इसी में कहा गया आगे है कि देवता भी, देवता भी यज्ञ से शक्ति प्राप्त करते हैं, देवता भी यज्ञ से शक्ति प्राप्त करते हैं। दोनों कथन कहाँ का है? यह दोनों कथन आपका शतपथ ब्राह्मण का। ऐसे कमेंट आपको पूछेगा कहाँ पे आया है, ठीक है, तो आपको ये बताना है। तो मैंने अभी तक तो आपने को मैंने बेसिक चर्चा किया तो कि राजत्व का विकास कैसे कैसे हुआ और उस राजत्व के विकास के साथ साथ कैसे यज्ञों को भी जोड़ दिया गया, ठीक है। तो ये है। अब ऐसे समझ लीजिए, वर्तमान में समझिएगा, राजत्व के विकास की थ्योरी वर्तमान में ऐसी है कि पहले देखिए शपथ ग्रहण समारोह होता था तो राष्ट्रपति भवन में हो जाता था या संसद में हो जाता था। अब देखिए, हाँ, और जो विधानसभा के होते थे या आपके विधानसभा में हो जाते थे, हाँ, या छोटे मोटे जो कोरोनेशन सेरेमनी होती थी वो हो जाता था। लेकिन अब देखिए बड़े बड़े मैदानों में, हाँ, बड़े बड़े स्प्लेंडिड, कभी कभी बड़े बड़े होटलों में एकदम भव्य तरीके से होता है ना। तो राजत्व का स्वरूप अब भी अब बदल गया है सिस्टम, राजत्व का स्वरूप बढ़ गया, रहन सहन की पद्धति बढ़ गया, हम्म, सबका जो शासकीय सत्ता है उनका प्रोटोकॉल सिस्टम बदल गया। किसके काफिले में तेईस राष्ट्रपति के साथ कम से कम तेईस गाड़ियाँ होंगी, तो प्रोटोकॉल सिस्टम पूरा लागू कर दिया गया। हाँ, कितने अधिकारी होंगे, कितने एसपीजी सुरक्षा होगी, ये सब प्रोटोकॉल हो गया। तो ये क्या है, यही आपका थियरी ऑफ किंगशिप है, समझिए, यही आपका राजत्व का सिद्धांत है।
अब आते हैं हम लोग, तो हमने चर्चा किया आपको कि कैसे यज्ञ की अवधारणा प्रारंभिक दौर में आपको मिलती है। अब आगे समझिएगा, अब यज्ञ के प्रमुख प्रकार आते हैं। यज्ञ के जो प्रमुख प्रकार हैं, सबसे प्रमुख पहला इसमें आता है आपका राजसूय यज्ञ। राजसूय यज्ञ का वर्णन पहली बार हमें शतपथ ब्राह्मण मिलता है। राजसूय यज्ञ का वर्णन पहली बार शतपथ ब्राह्मण मिलता है। और याद रखिएगा, राज्याभिषेक का पहली बार वर्णन ऐतरेय ब्राह्मण मिलता है। राज्याभिषेक का वर्णन ऐतरेय ब्राह्मण में है और राजसूय यज्ञ का वर्णन शतपथ ब्राह्मण में है। दोनों में अंतर समझिएगा। जब शतपथ ब्राह्मण में राजसूय यज्ञ का वर्णन करते समय कहा गया कि जो क्षत्रिय राजा होते हैं उनके राज्याभिषेक के अवसर पर, समझिएगा कि क्षत्रिय राजा के राज्याभिषेक के अवसर पर जो अनुष्ठान संपादित किया जाता है वह कहलाता है राजसूय यज्ञ। इस प्रकार से राजसूय यज्ञ होता क्या है, इस प्रकार से जो राजसूय यज्ञ है यह एक प्रकार से, एक प्रकार से सत्ता प्राप्ति का प्रतीक होता है। ये आपसे पूछा गया क्वेश्चन सिविल में आया हुआ है, यज्ञ दिया है और कहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा यज्ञ संप्रभुता के विस्तार का प्रतीक होता है। निम्नलिखित में से कौन सा यज्ञ संप्रभुता के विस्तार का प्रतीक होता है और निम्नलिखित में से कौन सा यज्ञ सत्ता की प्राप्ति का प्रतीक होता है। तो याद रखिएगा दोनों में अंतर है। तो समझिएगा जो राजसूय यज्ञ है यह मुख्यतः राज्याभिषेक के समय होता है, at the time of coronation and enthronement, ठीक है। तो यह सत्ता, सत्ता प्राप्ति का प्रतीक होता है। इस यज्ञ का पहली बार वर्णन कहाँ हो रहा है, शतपथ ब्राह्मण में हो रहा है। इस यज्ञ के अंतर्गत, इस यज्ञ के अंतर्गत पांच विशेष प्रकार के अनुष्ठान संपादित किए जाते हैं। पांच विशेष प्रकार के यज्ञ होते हैं जिनका, जिनका नाम आपको नोट्स में मिल जाएगा। ये है आपका देवसु, देवसु विंसी, रत्नविंसी, अभिषेच नियम, प्रतिष्ठान समारोह और आघात समारोह। तो ये पांच विशेष प्रकार के अनुष्ठान हैं जो इसके अंतर्गत संपादित होते हैं। तो एक तो राज्य आपका राजसूय यज्ञ का ये महत्वपूर्ण कंसेप्ट है। दूसरा समझिएगा, दूसरा आपका राजसूय यज्ञ के अंतर्गत ही ये सिविल में क्वेश्चन पूछा गया है कि राजसूय यज्ञ के अंतर्गत ही जुआ खेलने, ठीक है, जुआ खेलने या द्युत क्रीड़ा का विधान होता है। और सिविल में क्वेश्चन पूछा था निम्नलिखित में से, में से किस यज्ञ के अंतर्गत, ठीक है, जुआ खेलने या द्युत क्रीड़ा का विधान किया गया है। तो द्युत क्रीड़ा का विधान किया गया है आपका राजसूय यज्ञ के साथ। राजसूय यज्ञ के साथ जो जुआ खेलने का विधान है यह वैदिक परंपरा में अगर हम देखें तो वैदिक परंपरा में जो द्युत क्रीड़ा या जुआरी का आख्यान मिलता है ऋग्वेद में मिलता है। वैदिक आर्य जुआ उनके मनोरंजन का एक माध्यम भी था आपका जुआ, जुआ खेलना, और जुआरी का आख्यान और जुआरी का जो विपत्तिकालीन अवस्था है उसका वर्णन भी मिलता है हमें ऋग्वेद में। लेकिन आगे चल के उत्तर वैदिक काल में यह राजसूय यज्ञ के साथ संपृक्त कर दिया गया। इसमें कहा जाता है कि जो पासा, जो आपका दूध कीड़ा होता है, यह मुख्यतः तिरपन पासों से खेला जाता था। वैदिक काल में यह तिरपन पासों से खेला जाता था। और इसमें कई बार क्वेश्चन आया है कि इसमें राजा की तरफ से जो खेलता था या राजा का जो सहयोगी होता था वह कहलाता था अच्छवाप। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। तो दूध क्रीड़ा में जो राजा का मुख्य सहयोगी होता था वह कहलाता था अच्छवाप। इस ठीक है, अच्छवाप। इसमें कुछ पाँच, कुल मिला के पांच अनुष्ठान होते थे, मैंने पहले चर्चा किया। ठीक है, तो यह आपका जो आपका विशेष इसमें नियम रहा है यह राजाभिषेक है। अच्छा, और समझिएगा, कहा जाता है कि राजाभिषेक के समय समय कुल मिला के सत्रह प्रकार के जल का प्रयोग किया जाता था। याद देखिएगा, राजाभिषेक के समय सत्रह प्रकार का जल का प्रयोग किया जाता था। सत्रह प्रकार के जल का प्रयोग राजाभिषेक किया जाता था। तो राजसूय यज्ञ के, के तहत मुख्यतः संपादित होने वाली यह महत्वपूर्ण व्यवस्थाएं आपकी आपकी हैं। एक अब जब जुआ पे चला है मैटर, तो एक आपको और तथ्य बता दें। एक महत्वपूर्ण कवि हैं जिनका नाम है कवि एलुस। ठीक है, कवि एलुस वैदिक कालीन है। एलुस ने लिखा है, एलुस कहते हैं कि कहते हैं कि पासे का खेल मत खेलो। एलुस का कवि एलुस का कथन है कि पासे का खेल मत खेलो, खेती से जो तुम्हें प्राप्त हो रहा है उसे ही पर्याप्त मानकर उसका भोग करो। तो उनका कथन है कि पासे का खेल न खेलो, ठीक है, खेती से जो तुम्हें प्राप्त हो रहा है उसी को पर्याप्त मानकर उसका भोग करो। तो वहाँ पे मतलब पासे या जुआ की, जुआ के बारे में उसकी जो, उसके प्रति जो चेतावनी है, उसकी जो बुराई है, हाँ, जो उसका एवेलनेस है, उसके खिलाफ पहले ही जागरूक वेदों में किया गया है। अभी हम और आगे चलेंगे, आपको और डिटेल इसके बताएंगे कुछ नए तथ्य। अब आते हैं दूसरा, दूसरा महत्वपूर्ण यज्ञ जो है वह है आपका अश्वमेध यज्ञ। अश्वमेध यज्ञ, अश्वमेध यज्ञ वस्तुतः राजा की संप्रभुता विस्तार और सत्ता विस्तार का प्रतीक होता है। तो पहले यही क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखिएगा। अश्वमेध यज्ञ जो है, राजसूय यज्ञ जो है, यह सत्ता प्राप्ति का प्रतीक होता है, जबकि राजसूय यज्ञ जो अश्वमेध यज्ञ होता है यह संप्रभुता के विस्तार का प्रतीक होता है।
ठीक है, तो यह एक प्रकार से expansion of sovereignty of the kingdom है, आप किंग भी कर सकते हैं। तो कुल मिला के यह संप्रभुता के विस्तार का प्रतीक होता है, सत्ता के विस्तार का प्रतीक होता है, जिसमें कहा जाता है कि अश्वमेध यज्ञ के समय एक घोड़ा जो छोड़ा जाता है, यह घोड़ा एक वर्ष तक के लिए जाता था। अश्वमेध यज्ञ के समय जो घोड़ा छोड़ा जाता है वह एक वर्ष के लिए विचरण करता है, ठीक है, और जिन क्षेत्रों से वो विचरण करता हुआ निकल जाता है, यह मान लिया जाता है कि अगर किसी ने प्रोटेस्ट नहीं किया, किसी ने उसके मार्ग को रिस्ट्रिक्ट करने, रिस्ट्रिक्ट नहीं किया, तो यह मान लिया जाता है कि उसने उसकी अधीनता स्वीकार कर ली है। तो इसमें कहा जाता था कि ऐसे कंडीशन में, याद रखिएगा, यहाँ पे एक आई ए एस पे क्वेश्चन पूछा था कि पारिप्लव आख्यान क्या होते हैं। पारिप्लव आख्यान, पारिप्लव, पारिप्लव आख्यान जो हैं यह मुख्यतः अश्वमेध यज्ञ के समय किए गए सस्वर जो पाठ होते हैं, जो अश्वमेध यज्ञ के समय मंत्रों आदि का उच्चारण होता है, जो पाठ होता है, उसको कहते हैं पारिप्लव आख्यान। यह वैदिक कालीन टर्मिनोलॉजी है, पारिप्लव आख्यान मतलब यह अश्वमेध यज्ञ के समय किए जाने वाले सस्वर पाठों को हम पारिप्लव आख्यान कहते हैं। अब ये क्या होता समझिए इसमें और आगे समझिएगा, जो अश्वमेध यज्ञ होता था, या अश्वमेध यज्ञ में कहा गया कि एक वर्ष के बाद जब घोड़ा लौट के आता था तो ऐसी कंडीशन में उस घोड़े, उस घोड़े के साथ जो अन्य अनुष्ठानिक कार्यक्रम रिचुअल्स संपादित किए जाते थे, उस क्रम में कहा गया है कि घोड़ा आने के बाद, बाद उसके 600, ठीक है, घोड़ा आने के बाद 600 सांडों के साथ, घोड़ा आने के बाद 600 सांडों के साथ और 21 बाज गायें, ठीक है, अनफर्टाइल्ड काउज, 21 अनफर्टाइल्ड काउज, 600 सांड, उसके बाद 21 बाज गायों के साथ कहा जाता है कि घोड़े की बलि दे दी जाती है। और इस बलि से पूर्व जो राजा की प्रधान महिषी होती है, जो मेन रानी होती है, क्वीन होती है, वह घोड़े के साथ एक प्रकार का सिंबॉलिक, जो सिंबॉलिक सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है, वह प्रतिबिंबित संसर्ग की प्रक्रिया होती है, वह प्रदर्शित करती हैं और उसके बाद जो होता है उस घोड़े को बाद में बलि दी जाती है। तो यह आपका मुख्यतः क्या है, अश्वमेध की परंपरा रही है। भारतीय इतिहास लेखन में अगर देखा जाए या ऐतिहासिक दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो अश्वमेध की जो परंपरा है वह अतीत काल से चली आ रही है। अतीत काल से जो अश्वमेध यज्ञ की परंपरा है, यह परंपरा सबसे पहले हमें वैदिक काल मिलती है। वैदिक कालीन समय में जो ऋग वैदिक आर्य संस्कृति है उसमें अगर देखें तो हमें सबसे पहले परासतनिक, ठीक है, परासतनिक और पुरकुश, परासतनिक और पुरकुश जो हैं ये प्रथम उदाहरण है अश्वमेध यज्ञ करने वालों के। परासत्निक और पुरकुश पुरकुश की चर्चा हम पहले भी किए थे कि पुरकुश जो है वह दशराग युद्ध का सबसे बड़ा योद्धा था, जो पुरुष कबीले का था और यही योद्धा शहीद भी हुआ था। तो ये प्रथम व्यक्ति हैं जिन्होंने भारत में अश्वमेध यज्ञ किया, ठीक है। लेकिन जो वैदिक परंपरा है, इतिहास लेखन के क्रम में वास्तव में यह एक प्रकार से पौराणिक आख्यान है, यह एक प्रकार से मेथोडोलॉजिकल होता है, ठीक है। तो अगर हम ऐतिहासिक काल को देखें, अगर हम ऐतिहासिक काल को देखें तो हिस्टोरिकल टाइम्स में हमें जो अन्य महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है इसके बारे में, वह सबसे प्रमुख जानकारी है, वह है पुष्यमित्र शुंग के द्वारा किया गया अश्वमेध यज्ञ। पुष्यमित्र शुंग के द्वारा, पुष्यमित्र शुंग ने, अब ये कई बार क्वेश्चन पूछा भी गया है, पुष्यमित्र शुंग ने दो अश्वमेध यज्ञ किया था, दो अश्वमेध यज्ञ, और इसकी पुष्टि कहाँ से हो रही? पुष्यमित्र शुंग के एक राज्याधिकारी थे, अधिकारी थे जिनका नाम था धनदेव। धनदेव का एक अभिलेख मिला है अयोध्या से, जिसे कहते हैं धनदेव का अयोध्या अभिलेख। इस अभिलेख में पुष्यमित्र शुंग द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ किए जाने का उल्लेख मिलता है, ठीक है। इस, इस अभिलेख में, धनदेव के अयोध्या अभिलेख में पुष्यमित्र शुंग के द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ किए जाने का उल्लेख मिलता है। यह क्वेश्चन कई बार पूछा है। साथ ही साथ याद रखिएगा कि जो धनदेव का, का अयोध्या अभिलेख है, यह अभिलेख भारतीय इतिहास में संस्कृत का प्रथम लेख है जिसमें संस्कृत शब्द आया है। संस्कृत शब्द पाए जाने वाला, संस्कृत शब्द आने वाला यह प्रथम भारतीय इतिहास का अभिलेख है। जबकि बड़े अभिलेखों में जो संपूर्ण रूप से संस्कृत में लिखा गया अभिलेख है वह पहला अभिलेख माना जाएगा रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख। तो अगर संस्कृत शब्द पहली बार किस अभिलेख में आया तब आंसर आपका हो जाएगा, आपका ये हो जाएगा अयोध्या लेख जो धनदेव का है। और अगर पूछा जाएगा कि संस्कृत का, का संपूर्ण रूप से संस्कृत का प्रथम अभिलेख कौन सा है, तो संपूर्ण रूप से पूरी तरह बड़े अभिलेखों में पहला अभिलेख माना जाएगा रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख, ठीक है, जिसकी चर्चा पहले किए थे कि जूनागढ़ अभिलेख में भारतीय इतिहास का ऐसा पहला अभिलेख है जिस अभिलेख में अशोक और चंद्रगुप्त मौर्य का नाम साथ साथ मिलता है। इस अभिलेख में बिष्ट या बेगार प्रथा का पहली बार उल्लेख मिलता है। इस अभिलेख में सुदर्शन झील के निर्माण का उल्लेख मिलता है और इस अभिलेख में स्वयंवर प्रथा का प्राचीनतम उल्लेख मिलता है, ठीक है। यह उसके महत्वपूर्ण हिस्टोरिक आपके सोर्सेज हैं। तो पुष्यमित्र शुंग एक हो गए। पुष्यमित्र शुंग के बाद जो दूसरे महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं वह है आपके समुद्रगुप्त।
ये भी क्वेश्चन यूजीसी में पूछा गया था कि प्रयाग प्रशस्ति के बारे में निम्न कथनों पर चर्चा कीजिए, और उसमें कहा था कि प्रयाग प्रशस्ति से अश्वमेध यज्ञ के बारे में जानकारी मिलती है, प्रयाग प्रशस्ति में पृथिव्याम प्रतिरथ की उपाधि मिलती है, ऐसे बहुत सारे कमेंट हैं। तो याद रखिएगा कि मतलब क्वेश्चन को आप कथन कारण भी कन्वर्ट करके देखिए, क्वेश्चन को चार लाइनर में भी आप कन्वर्ट करके देखिए, एक दो तीन चार ऑप्शन में भी कन्वर्ट करके देखिए, तब आपका कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। समुद्रगुप्त के बारे में कहा गया कि समुद्रगुप्त ने जो अश्वमेध यज्ञ किया वो कहाँ से पता चलता है? वह अश्वमेध पराक्रम जो उनका सिक्का है उसी से पता चलता है, क्योंकि समुद्रगुप्त के किसी भी अभिलेख में उसके द्वारा किए जाने वाले अश्वमेध यज्ञ का उल्लेख नहीं मिलता है। प्रयाग प्रशस्ति में भी नहीं है, न नालंदा में है, न तो आपका ठीक है <clears throat> गया ताम्रपत्र लेख में है। तो समुद्रगुप्त द्वारा अश्वमेध प्रकार के सिक्के मिलता है। दूसरा समझिएगा किन अभिलेखों में मिलता है, याद रखिएगा समुद्रगुप्त ने अश्वमेध यज्ञ किया है, इसका उल्लेख किस अभिलेख में है? यह है स्कंदगुप्त के भीतरी अभिलेख में, स्कंदगुप्त के भीतरी अभिलेख में और प्रभावती गुप्ता के पूना ताम्रपत्र लेख में, और प्रभावती गुप्ता के पूना ताम्रपत्र लेख में समुद्रगुप्त के द्वारा किए जाने वाले अश्वमेध यज्ञ का उल्लेख मिलता है। ठीक है, तो अभिलेख पूछेगा तो स्कंदगुप्त का अभिलेख और उसके बाद दूसरा हो जाएगा आपका प्रभावती गुप्ता का अभिलेख। इन अभिलेखों में चर्चा हुई है कि समुद्रगुप्त ने अश्वमेध यज्ञ किया था, लेकिन समुद्रगुप्त के समय में इसका उल्लेख नहीं मिलता। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला आइए, इसके बाद वाकाटक शासक प्रवरसेन प्रथम, वाकाटक शासक प्रवरसेन प्रथम ने चार अश्वमेध यज्ञ किया है, चार अश्वमेध यज्ञ किया है। जबकि भारशिव शासक, भारशिव नाग हैं, भारशिव नाग शासक, भारशिव नाग शासकों ने दस अश्वमेध यज्ञ किया है। भारशिव नाग शासकों ने दस अश्वमेध यज्ञ किया है। भारतीय इतिहास में, भारतीय इतिहास परंपरा में सर्वाधिक अश्वमेध यज्ञ करने का श्रेय दिया जाता है। भारतीय इतिहास परंपरा में सर्वाधिक अश्वमेध यज्ञ करने का श्रेय श्रेय कदम वंश के शासक मयूर शर्मन को दिया जाता है। कदम वंश के शासक मयूर शर्मन, ठीक है, ये लोग कुंतल प्रदेश मुख्यतः थे जो आपके कर्नाटक में स्थित है। मयूर शर्मन ने सत्रह अश्वमेध यज्ञ किया है।
सत्रह अश्वमेध यज्ञ किया किसने? आपका मयूर शर्मन ने। तो मयूर शर्मन ने सत्रह अश्वमेध यज्ञ किया किया है, जो भारतीय इतिहास में सबसे ज़्यादा अश्वमेध यज्ञ करने का श्रेय है इनको। ठीक है, तो याद रखिएगा मयूर शर्मन का सत्रह अश्वमेध यज्ञ। और आगे आइए, भारतीय इतिहास परंपरा में, भारतीय इतिहास परंपरा में में अंतिम महत्वपूर्ण शासक, अंतिम शासक जिन्होंने अश्वमेध यज्ञ किया है वह हैं मिर्जा राजा जयसिंह। वे हैं मिर्जा राजा जयसिंह। मिर्जा राजा जयसिंह जो हैं यह भारतीय इतिहास में अंतिम शासक माने जाते हैं जिन्होंने अश्वमेध यज्ञ किया था। ठीक है, जिन्होंने अश्वमेध यज्ञ किया है। ठीक, तो आप आपका ये आपका मुख्यतः हो गया आपका अश्वमेध यज्ञ की परंपरा। अच्छा, एक और क्वेश्चन बता दें, इसमें इंपॉर्टेंट है, समझिएगा। अश्वमेध यज्ञ के पश्चात, इस संपादन के पश्चात राजा अंतिम में जब स्नान करता था तो उस स्नान का क्या नाम है? तो उस स्नान का नाम है अवभृज स्नान। अवभृज पूछेगा, अवभृज क्या है? अव, अवभृज स्नान। ठीक है, अश्वमेध यज्ञ के संपादन के बाद राजा के द्वारा किया जाने वाला जो स्नान होता है वह कहलाता है अवभृज स्थान, या उसे कहते हैं बृभय मंजन। बृभय मज्जन, बृभय मज्जन, अवभृज स्नान या बृभय मज्जन स्नान। ठीक है, यह मुख्यतः अश्वमेध यज्ञ के संपादन के पश्चात किया जाता है। ठीक, तो ये आपका अश्वमेध यज्ञ हो गया। अब आते हैं अगले हम लोग थोड़ा सा वाजपेयी यज्ञ। वाजपेयी यज्ञ की जो परंपरा है, क्वेश्चन ऐसे आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा यज्ञ है जो यूनानी परंपरा पे आधारित है? तो वाजपेयी यज्ञ जो है यह मुख्यतः यूनानी परंपरा पे आधारित यज्ञ है। वाजपेयी यज्ञ मुख्यतः यूनानी परंपरा पे आधारित यज्ञ है। यह यज्ञ, इस यज्ञ में मुख्यतः रथ दौड़ होता है। पूछेगा कौन सा ऐसा यज्ञ है जिसमें रथ दौड़ या घुड़दौड़ होता है, तो यह हो गया रथ दौड़ किसमें होता है? वाजपेयी यज्ञ में, जो यूनानी यूनान से लिया गया परंपरा है। रथ दौड़ में कितने रथ भाग लेते हैं? सत्रह रथ। इसमें राजा के सहित कुल सत्रह रथ भाग लेते हैं, ठीक है। और अंततः राजा का ही रथ जीतता है। प्रोटोकॉल होगा, लोग कह दिए होंगे कि अन्य वाले पीछे रहिएगा, आगे मत जाना, ठीक है। या सबसे मजबूत घोड़ा इन्हीं का होता होगा, मजबूत और पावरफुल घोड़ा हो, होगा, और दूसरे लोगों से कह दिए होंगे कि पीछे रहना, ज़्यादा आगे नहीं बढ़ना है, ठीक है। तो कुल मिला के यह एक यूनानी परंपरा का घुड़दौड़ है जिसमें राजा सहित कुल मिला के सत्रह रथ भाग लेते हैं। अब अगला आ जाइएगा, अगला है सोमयज्ञ। सोमयज्ञ, अग्निष्टोम यज्ञ, पंचपुरुष और वरुण प्रत्याश यज्ञ। देखिए सोमयज्ञ आये क्या है? सोमयज्ञ जो है मुख्यतः यह सोम देवता से संबंधित है और सेम सोम देवता का वैदिक आख्यान बड़ा महत्वपूर्ण स्थान है। ऋग्वेद में खुद सोम दे, सोम देवता का बड़ा महत्वपूर्ण स्थान बताया गया है और ऋग्वेद के 144 सूक्तों में इनका उल्लेख है। ऋग्वेद के 144 सूक्तों में सोम देवता का उल्लेख मिलता है। सोम वस्तुतः वनस्पतियों के देवता माने जाते हैं। सोम जो है मुख्यतः क्या है? वनस्पतियों के देवता हैं, जिनका उल्लेख ऋग्वेद में एक सौ, एक सौ चौवालीस बार हुआ है। और सोम जो देखिए, और आप समझिएगा, भगवान जो इंद्र हैं यह सोम रस का पान अधिक करते हैं, तो सोम रस के अधिक पान करने के कारण भगवान इंद्र का भी नाम है सोपामा, अ, सोमा, अ, सो, अ, सोपामा, सोमामा, सोमापा, सोमापा। सोम का अधिक पान करने के कारण इनका नाम है सोमापा, ठीक है, इंद्र की उपाधि है। आगे समझिएगा, जो सोम हैं, दो क्वेश्चन और महत्वपूर्ण बता दें। मैंने चर्चा कल किया था कि जो वैवाहिक संस्थाओं के अंतर्गत कि जो किसी भी स्त्री के अथर्ववेद में चार, चार पति माने गए हैं, उनमें से एक, एक है आपके सोम। दूसरा उदाहरण समझिएगा सोम का एक और कहा जाता है कि क्षत्रिय वर्ण जो होता है वह सभी वर्गों का राजा हो सकता है, लेकिन ब्राह्मणों का राजा नहीं होता है। और ब्राह्मणों का राजा कौन है? ब्राह्मणों के राजा को सोम कहा गया है। जो सोम देवता हैं इन्हें ब्राह्मणों का राजा माना गया है। ब्राह्मणों का राजा कभी क्षत्रियों को नहीं माना गया है, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन समझिएगा इनसे महत्वपूर्ण, जो वैदिक काल में सोम सोम की परंपरा है और सोमरस की बात की गई है, जो मुख्यतः हिमालय के मुजवंत पर्वत पे प्राप्त होता था, तो हिमालय का भी कंसर्न इसी संदर्भ में आता है। सोमरस की पहचान हम वर्तमान में क्या आता है कि वर्तमान में सोमरस की पहचान कहाँ से की जाती है? यह पहचान की जाती है दक्ष यह आपका है कि दक्षिण पूर्वी तुर्कमेनिस्तान में, दक्षिण पूर्वी तुर्कमेनिस्तान में एक मंदिर का परिसर है, उसका नाम है टोगोलोक टोगोलोक ट्वेंटी वन। ये कहाँ पे है? यह है दक्षिण पूर्वी तुर्कमेनिस्तान। दक्षिण पूर्वी तुर्कमेनिस्तान तुर्कमेनिस्तान बेसिकली आजकल मध्य एशिया में स्थित है। मध्य एशिया का पहली बार कंसेप्ट किसने दिया है? हम्बोल्ट महोदय ने। मध्य एशिया को पहली बार किसने कहा है? हम्बोल्ट महोदय ने दिया है। ठीक है, तो तुर्कमेनिस्तान आपका, ठीक है, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, हाँ, उज्बेकिस्तान, ये सब क्या है? यही सब आपका मध्य एशियाई क्षेत्र हैं। टोगोलोक ट्वेंटी वन के पास एक घास मिली है, एक प्रकार से कह सकते हैं औषधि मिली है, जिसका नाम है इफेड्रा, जिसका नाम है इफेड्रा। यही इफेड्रा जो है इसी को कहा जाता है कि यही सोमरस है। तो सोमरस की जो क्वालिटी है वह इफेड्रा से मिलती जुलती है, जो आपका दक्षिण पूर्वी तुर्कमेनिस्तान में के टोगोलोक 21 मंदिर के परिसर से प्राप्त होता है। अब सोम देवता से संबंधित जो यज्ञ होता है उसे कहा जाता है आपका सोम यज्ञ। और याद रखिएगा कि सोम यज्ञ जो है यह वैदिक यज्ञों में यज्ञों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण यज्ञ बताया गया है और इसीलिए ऋग्वेद में सोम यज्ञ का सबसे ज़्यादा बार उल्लेख हुआ है। यज्ञों में सबसे ज़्यादा उल्लेख सोम यज्ञ का ही हुआ है, तो आपका सोम यज्ञ हो गया। अब अगला आ जाइए, अग्निष्टोम यज्ञ। अग्निष्टोम यज्ञ क्या है? यह पाँच दिनों तक चलने वाला एक अनुष्ठान होता है, यज्ञ होता है, जिस जिसमें ग्यारह पशुओं की बलि दी जाती है। पूछेगा कि इसमें ग्यारह पशुओं की बलि दी जाती है तो हो जाएगा अग्निष्टोम यज्ञ। तो अग्निष्टोम यज्ञ में ग्यारह पशुओं की बलि दी जाती है, यह पाँच दिन तक चलता है। हाँ, इसमें जो चारों तरफ गड्ढे बनाए जाते हैं, अग्निष्टोम यज्ञ में चारों तरफ गड्ढे बनाए जाते हैं, उन गड्ढों को कहते हैं उपस्व। उन गड्ढों को कहते हैं आपका उपस्व। ये याद रखिएगा, पूछेगा उपस्व क्या है। मैंने पहले ही आपको बता दिया था कि जो आ, जो वेदिकाएँ बनाई जाती हैं, वेदिकाओं का जो नाप जोख है वो कहाँ दिया गया है, वह पहली बार मिलता है शुल्ब सूत्र में, शुल्ब सूत्र। इसीलिए शुल्ब सूत्र को रेखा गणित का, रेखा गणित का जन्मदाता भी कहा जाता है या आदि ग्रंथ भी कहा जाता है। तो आपका एक हो गया, ये आगे आ जाइएगा। अंतिम इस प्रकार इसमें एक और है पंच पशु, पंच पशु या पुरुष मेध यज्ञ। यह क्या है? नाम से ही पता चलता है कि यह सोमरस के अंतर्गत संपादित होता था और यह सोमरस का ही विभत्स स्वरूप है। सोमरस का, का ही और सोम यज्ञ का ही विकृत या विभत्स स्वरूप है, जिसमें कहा जाता है कि इसमें भी पाँच जीवों की बलि दी जाती है, जिसमें से एक मनुष्य होता है, जिसमें से एक मनुष्य होता है। तो इसमें मनुष्य की बलि दी जाती थी, जिसमें आपका मुख्यतः भेड़ा, बकरा, घोड़ा, सांड के साथ साथ एक पुरुष होता है। इनकी जो बलि दी जाती है उसको कहते हैं आपका पंच पशु यज्ञ या पुरुष मेध यज्ञ से पुरुष भी जाता है बेचारा। अगला समझ लीजिए एक और यज्ञ बता दे, वरुण प्रद्यास यज्ञ। वरुण प्रद्यास यज्ञ क्या होता है? वरुण प्रद्यास यज्ञ महत्वपूर्ण है ऐतिहासिक दृष्टि से। इसका, इसमें क्या होता है, वैदिक काल में जो पर पुरुष गामिनी स्त्रियां होती हैं, ठीक है, तो जिनको ड्यू टू एडल्ट्रीज छोड़ दिया जाता है, तो ऐसी स्त्रियों को, पर पुरुष गामिनी स्त्रियों को फिर से स्वीकार करने के लिए वरुण प्रद्यास नामक यज्ञ किया जाता है। वरुण प्रद्यास। इसी तरह वैदिक काल में एक अन्य महत्वपूर्ण यज्ञ है जिसका नाम है व्रात्य सोम यज्ञ। अब व्रात्य सोम यज्ञ क्या है समझिएगा। व्रात्य सोम यज्ञ का विधान इस दृष्टिकोण से किया गया था कि किसी भी अनार्य को आर्य वर्ण में समाहित करने के लिए, उसका आर्यीकरण करने के लिए यह यज्ञ के संपादित किया जाता था। मतलब दूसरे शब्दों में कह सकते थे कि ऐसे लोग जो आर्य संस्कृति से बाहर हों, अगर वे लोग आर्य संस्कृति में समाहित होना चाहते हैं तो उनके लिए व्रात्य सोम नामक यज्ञ किया जाता था। ठीक है, यह यज्ञ वर्तमान में इसकी तुलना हम आरएसएस के बैक टू होम आंदोलन से कर सकते हैं। और इंडियन रेनेसां के समय में, भारतीय पुनर्जागरण के समय में आर्य समाज के अंतर्गत दयानंद सरस्वती जी ने मुख्यतः जो शुद्ध आंदोलन चलाया, यह शुद्ध आंदोलन भी, भी मुख्यतः ऐसे लोग जो भारतीय संस्कृति सभ्यता से एक प्रकार से दूसरे धर्म की ओर चले गए हैं, उन्होंने या तो ईसाइयत को स्वीकार कर लिया है या इस्लामिक को स्वीकार कर लिया है, तो ऐसी, ऐसे लोगों को फिर से हिंदू संस्कृति में समाहित करने के लिए शुद्धि आंदोलन चलाया गया था। तो इसकी तुलना हम इस प्रकार भी कर सकते हैं। अच्छा, इसी संदर्भ में एक अन्य महत्वपूर्ण तथ्य है कि यज्ञों के दौरान दौरान जिन पशुओं की बलि दी जाती थी उनको जिस स्तंभ से बांधा जाता था उस स्तंभ का नाम होता था, उस स्तंभ को कहा जाता है यूप। याद रखिएगा, उस स्तंभ कहा जाता है यूप। तो यूप एक स्तंभ है, ठीक है, जिसमें उन पशुओं को बांधा जाता है जिनकी बलि दी जाती थी। महत्वपूर्ण यज्ञ हो गए। अब आते हैं एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन पे हम लोग कि प्रायः यह कहा जाता है कि जो यज्ञ की परंपरा है प्रारंभ दौर में यद्यपि सीधा था, सरल था, आड-, आडंबरहीन था, जो प्रारंभिक वैदिक काल में, इसमें यह ज़्यादा श्रम साध्य नहीं था, यह ज़्यादा व्यय साध्य नहीं था, यह ज़्यादा अपव्ययी नहीं था, सीधा सरल स्वरूप था इसका। लेकिन आगे चलकर उत्तर वैदिक काल तक आते आते धीरे धीरे क्या हुआ कि इनमें अतिवादिता बढ़ गई, बढ़ती गई, यह लैविस्ट होते गए, यह अपव्ययी होते गए, यह दीर्घजीवी होते गए, यह अपव्ययी होते गए, यह श्रम, श्रम साध्य होते गए। तो इसमें पैसा पैसा, संसाधन, ठीक है, समय, सब का अपव्यय होने लगा, सब ज़्यादा नियोजित होने लगा। तो यह आम जनता के लिए इतना संभव नहीं रह गया, इसमें बहुत ज़्यादा खर्च होने लगा। तो ऐसी प्रवृत्ति में मतलब हुआ कि उत्तर वैदिक काल में याज्ञिक अनुष्ठानों में वास्तव में बहुत सारी कुरीतियाँ आ गई, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ गई, ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो गए। ऐसी कंडीशन में क्या हुआ कि यज्ञों के खिलाफ धीरे धीरे प्रतिक्रिया होना शुरू हो गई और मानवतावादी दृष्टिकोण का विकास हुआ, तर्क, तर्क चेतना का विकास होना शुरू हुआ, ठीक है। यज्ञों को तर्क के रूप में देखा जाने लगा, यज्ञों को भी तार्किक दृष्टिकोण से उसका मेजरमेंट और उसका एना-, एनालिटिकल अप्रोच के देखा जाने लगा। आ, जो पशु बलि था इनको भी, इनका भी महत्व स्थापित हो, होना शुरू हो गया था, क्योंकि इस समय तक सरप्लस, सरप्लस प्रोडक्शन शुरू हो गया था। इस समय तक छठी शताब्दी ईसा पूर्व तक आते आते जो लौह तकनीक का व्यापक विकास हो चुका था। ऐसे कंडीशन में कृषि योग्य जमीन ज़्यादा बन चुके थे, द्वितीय नगरीकरण की प्रक्रिया जो सेकंड अर्बनाइजेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी थी। इन सब की पृष्ठभूमि में क्या हुआ कि इनका जो वैदिक कर्मकांडी परंपरा खासकर यज्ञिक अनुष्ठानों से जुड़ा हुआ था, अब इसको तार्किक दृष्टिकोण से देखा जाने लगा, इसका मेजरमेंट किया जाने लगा, इसके लिए एनालिटिकल अप्रोच का प्रयोग किया जाने लगा। तो ऐसी कंडीशन में इनकी दुरूहता के खिलाफ यह समाज के लिए वास्तव में अप्रासंगिक लगने लगे। ये सही बात है, ठीक है। और बाद में चल के इसी के खिलाफ व्यापक आंदोलन के रूप में धार्मिक सुधार आंदोलन की शुरुआत हुई, सामाजिक सुधार आंदोलन की शुरुआत हुई, जिसका नेतृत्व आगे चल के जैनिज्म और बुद्धिज्म ने किया। लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी महत्वपूर्ण है कि यह जो कुछ जो लोग कहते हैं कि वैदिक धर्म की जो प्रक्रिया थी और वैदिक कर्मकांडी पक्ष था, याज्ञिक पक्ष था, इसके खिलाफ पहला विद्रोह इन लोगों ने किया, तो यह गलत है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि वैदिक कर्मकांड के खिलाफ और वैदिक कुरीतियों के खिलाफ पहले जैन या बौद्धों ने ही पहली बार मानवतावादी दृष्टिकोण का प्रयोग किया, सुधार आंदोलन की शुरुआत किया, तर्क चेतना बौद्धिकता का प्रयोग किया। ऐसा नहीं है। वास्तव में इससे पहले ही अगर वेदों के काल में ही हम जाएं तो सबसे पहले वैदिक काल में ही हम, हम देखते हैं कि जो ऋषि दीर्घतमा थे, ऋषि दीर्घतमा यह प्रथम व्यक्ति हैं, ठीक है, ऋषि दीर्घतमा प्रथम व्यक्ति हैं जिन्होंने, ठीक है, जिन्होंने पहली बार वैदिक यज्ञों के खिलाफ अपनी प्रतिक्रिया प्रस्तुत किया है, प्रतिक्रिया दिया है, ठीक है, और इसीलिए ऋषि दीर्घतमा को प्रथम धर्म सुधारक भी कहा जाता है, प्रथम धर्म सुधारक। तो पहला प्रोटेस्टेंट, प्रोटेस्टेंट जो व्यक्ति जो हैं वे खुद दीर्घतमा हैं, जो वैदिक संस्कृति के खुद हैं, ये खुद आर्य, आर्य हैं जिन्होंने पहली बार आर्य संस्कृति के कुरीतियों के खिलाफ इन्होंने आवाज़ उठाई, ठीक है। आगे आइए मांडुक्य उपनिषद में अपने से देखिए, उपनिषद दर्शन में देखिए, खुद मांडुक्य उपनिषद कहता है कि मांडुक्य उपनिषद में स्वयं यज्ञ की तुलना फूटी हुई नौका से की गई है, फूटी हुई नौका से की गई है। और इसमें कहा जाता है कि यज्ञ एक फूटी हुई नौका के समान होती है, ठीक है, जो, जो डूब जाती है, मतलब बहुत दिन तक नहीं रहेगी। तो यज्ञ की याज्ञिक कुरीतियों के खिलाफ खुद मांडुक्य उपनिषद में इसकी चर्चा हो रही है। और आगे आइए, और इसी से जुड़ा एक और कमेंट है, कालिदास ने लिखा, कालिदास कहते हैं बुराई एक फूटी हुई नौका के समान होती है। याद रखिएगा, पूछेगा यज्ञ की तुलना किसने या किस ग्रंथ में यज्ञ की तुलना फूटी हुई नौका से की गई है, आंसर हो जाएगा मांडुक्य उपनिषद। लेकिन अगर यह क्वेश्चन आ जाए कि बुराई एक फूटी हुई नौका के समान है जो किसी न किसी दिन अपने, अपने चालक को डुबा ही देती है, तो यह कथन है कालिदास का। बुराई एक फूटी नौका, ठीक है, यह कथन है कालिदास का। तो कुल मिला के मैं कहना यह है कि जो वैदिक धर्म के खिलाफ कुरीतियाँ, वैदिक धर्म की कुरीतियों और वैदिक याज्ञिक कर्मकांडों के खिलाफ, अनुष्ठानों के खिलाफ, इसकी जटिलताओं के खिलाफ जो आक्रोश और असंतोष की प्रवृत्ति आई समाज में, जो सुधारवादी चेतना का विकास हुआ, जो बौद्धिकवादी चेतना का विकास हुआ, इसके पीछे जैन बौद्ध धर्म ही नहीं थे, बल्कि इससे पूर्व स्वयं वैदिक ऋषियों ने, स्वयं उपनिषदों ने इसके असंप्र-, अप्रासंगिकता पर, इसके आ, इसके अतिवादिता पर और इसकी कमियों की ओर उन्होंने खुद आलोचनात्मक प्रवृत्ति सबसे पहले स्वीकार अपनाया और खुद इसकी आलोचना करना शुरू किया। आगे चलकर इसको विस्तृत आधार जो मिला वह जैन और बौद्ध धर्म के रूप में होता है, ठीक है। और इसी प्रक्रिया के अंतर्गत आपका छठी शताब्दी ईसा पूर्व की शुरुआत होती है और एक तार्किक, एक बौद्धिक, बोधगम्य बोधगम्य और आलोचनात्मक प्रवृत्ति वाले धार्मिक स्वरूप का विकास होता है। इसी के कारण छठी शताब्दी ईसा पूर्व को जीसी पांडे ने अभिसंबोधि का युग कहा है। अभिसंबोधि, एज ऑफ इनलाइटनमेंट, अभिसंबोधि का युग, एज ऑफ इनलाइटनमेंट, ठीक, एज ऑफ इनलाइटनमेंट, अभिसंबोध का युग किसने कहा है? जीसी पांडे, ठीक, ओके।